अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग आप लोग के टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से चैप्टर नंबर 19 पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है ham naujawan हैं। देखिए ये चैप्टर जो है ये एक नज़्म यानी कि कविता है। ये चैप्टर क्या है? नज़्म है, कविता, जो कि नौजवानों के ऊपर लिखी गई है। इस कविता में यही बताया गया है कि आखिर नौजवान जो है वो कैसे सोचते हैं, नौजवानों के सोच और विचार के बारे में इस कविता में बताई गई है। ठीक है, एक देश जो है उसकी प्रगति नौजवानों की वजह से ही होती है। जितना ही नौजवान पढ़े लिखे रहेंगे उतना ही ज़्यादा देश की प्रगति होगी। ठीक है, जितना ही नौजवान जो है अपने देश के लिए कुछ करेंगे, कुछ बनेंगे, इसका मतलब देश जो है धीरे धीरे विकसित होगा। तो इस नज़्म यानी कि इस कविता में पूरी डिस्कस, पूरी चर्चा जो है सिर्फ और सिर्फ नौजवानों के ऊपर की गई है। और ध्यान रहे, इस चैप्टर के जो लेखक हैं parwezshahdi, इस नज़्म यानी कि इस कविता के लिखने वाले कौन हैं? parwezshahdi। तो parwezshahdi जो है ना वो एक बार कलकत्ता गए थे, वहाँ पर नौजवानों का जुलूस निकला था। तो उसी जुलूस में पहली बार parwezshahdi जो है ये नज़्म यानी कि ये कविता पढ़े थे। ठीक है, तो ये ham naujawan hai नाम का जो नज़्म के लेखक हैं वो parwezshahdi हैं। कब पढ़े थे? तो जब कलकत्ता गए थे, वहाँ पर नौजवानों का जुलूस निकला जुलूस निकला था, तो वहाँ पर पहली बार parwezshahdi ये नज़्म यानी कि कविता पढ़े थे। तो वैसे मैं इस नज़्म को पढ़कर हर एक एक लाइन का मतलब बताऊंगी, लेकिन उससे पहले जो है इस नज़्म के लेखक जो है parwezshahdi, इनके बारे में जान लीजिए, क्योंकि आप लोग जानते हैं एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ही देता है और इसीलिए इनके बारे में जानना ज़रूरी है। ठीक है, तो देखिए parwezshahdi का पूरा नाम जो है वो है सैयद इकराम हुसैन। ठीक है, और ये अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो है ना पहले पहल जो नाम यूज़ करते थे वो इकराम यूज़ करते थे। मतलब शुरू शुरू में parwezshahdi जो है शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते थे वो इकराम नाम यूज़ करते थे। यानी कि इनका पहले पहल शुरू में तखल्लुस क्या था? इकराम था, लेकिन फिर बाद में जो है ना parwezshahdi अपना तखल्लुस चेंज कर दिए और परवेज़ लगाना शुरू कर दिए। यानी कि बाद में parwezshahdi जो है वो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में इकराम नाम इकराम नाम का तखल्लुस ना यूज़ करके परवेज़ नाम का तखल्लुस यूज़ करने लगे। मतलब वो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में परवेज़ नाम यूज़ करने लगे और इसीलिए इनका बाद में जो है ना तखल्लुस क्या हो गया? परवेज़ हो गया। और भले ही इनका नाम सैयद इकराम हुसैन था, लेकिन फेमस मशहूर किस नाम से हुए? parwezshahdi के नाम से, क्योंकि इनका तखल्लुस था परवेज़। ठीक है, ये याद रखिएगा। इनके वालिद यानी कि इनके पिताजी का नाम है सैयद अहमद हुसैन, जो कि ये भी एक शायर थे। ठीक है, पैदाइश की बात कर ले तो parwezshahdi की पैदाइश हुई थी 30 सितंबर 1910 ईस्वी को पटना के लोधी कटरा में, ये याद रखिएगा।
आगे बढ़िए, मदरसा निज़ामिया में उर्दू, फ़ारसी और अरबी की तालीम हासिल की। मदरसा निज़ामिया में जो है ना parwezshahdi उर्दू, फ़ारसी और अरबी तीनों की तालीम हासिल की, शिक्षा लिए, ठीक है। और उसके बाद से परवेज़ ने 1925 ईस्वी में कोलकाता यूनिवर्सिटी से मैट्रिक पास करके पटना चले आए। देखिए parwezshahdi जो हैं वो मैट्रिक पास करने के लिए कलकत्ता गए थे। कलकत्ता यूनिवर्सिटी से उन्होंने 1925 ईस्वी में मैट्रिक पास कर लिया और फिर वो पटना चले आए, क्योंकि उनका पैदाइश पटना में हुई थी ना, पटना के लोधी कटरा में। तो फिर वो वापस, अ, मैट्रिक पास करके पटना चले आए और पटना यूनिवर्सिटी से 1930 ईस्वी में ऑनर्स और 1934 ईस्वी में उर्दू में एमए और 1935 ईस्वी में फ़ारसी में एमए किए और उसी साल कोलकाता वापस आ गए। देखें वो पटना यूनिवर्सिटी से 1930 में ऑनर्स, 1934 में उर्दू में एमए और 1935 में फ़ारसी में एमए किए और फिर वो उसी साल जो है 1935 में ही कलकत्ता वापस आ गए। जब वो कलकत्ता वापस आए तो चंद दिनों के लिए, यानी कि कुछ दिनों के लिए इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल भी हुए थे, यानी कि इंस्पेक्टर वो बने थे, स्कूल का इंस्पेक्टर। और आखिरकार 1947 ईस्वी में वो सुरेंद्रनाथ कॉलेज कोलकाता में उर्दू के लेक्चरर बहाल हुए और लास्ट में जो वो जॉब किए थे वो उर्दू के लेक्चरर का जॉब किए थे। उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में उन्हें सुरेंद्रनाथ कॉलेज कोलकाता में उर्दू का लेक्चरर का जॉब मिल गया, ठीक है। तो वहाँ पर जॉब करने लगे, मुलाजमत करने लगे। आगे बढ़िए, उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में प्र-, parwezshahdi शोबा उर्दू कोलकाता यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हो गए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में ना parwezshahdi शोबा उर्दू कोलकाता यूनिवर्सिटी, यानी कि कलकत्ता यूनिवर्सिटी का जो उर्दू का डिपार्टमेंट था वहाँ पर वो काम करने लगे, संबंध हो गए, ठीक है, वहाँ पर जॉब करने लगे। और उसी वक्त उनकी शादी, देखिए यहाँ पर शादी पूरा नहीं लिखा पाया है, देखिए शादी यहाँ पर इस तरह लिखा है। उसी वक्त उनकी शादी जो है तालीम याफ्ता फजी-, फजीलतुन्निसा बेगम से हो गई। जब वो मतलब कलकत्ता यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू में काम कर रहे थे, उर्दू के डिपार्टमेंट में काम कर रहे थे, तो उसी वक्त जो है parwezshahdi की, अ, शादी जो है एक तालीम याफ्ता यानी कि पढ़ी लिखी लड़की जिसका नाम है फजीलतुन्निसा बेगम, उनसे हो गई, ठीक है। आगे बढ़िए, parwezshahdi जो है वो पहला शेर 8 साल की उम्र में कहा, यानी कि parwezshahdi जो है वो 8 साल की उम्र में सबसे पहला शेर पढ़े थे और लिखे थे, ठीक है, ये याद रखिएगा। और parwezshahdi के शेरी मजमुए यानी कि शेर व शायरी के किताब का नाम, दो ही किताब का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, एक है रक्स हयात और दूसरा है तसलीस हयात। ये दोनों क्या है, शेर व शायरी का मजमुआ यानी कि किताब है, ठीक है। और आखिर में parwezshahdi का इंतकाल 5 मई 1968 ईस्वी को कसरत नोशी की वजह से हुई। 5 मई 1968 ईस्वी को कसरत नोशी यानी कि ज़्यादा शराब पीने की वजह से इनकी मौत हो गई। ज़्यादा शराब पीते थे तो जिसके वजह से उनकी पा-, उनकी मौत 5 मई 1968 ईस्वी को हो गई। तो ये हो गया parwezshahdi के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए मैं इस नज़्म hamnaujawan hai नाम के इस कविता को पढ़कर इसका मतलब समझाती हूँ, ठीक है।
तो मैं ले लेती हूँ आप लोगों का बुक। देखिए इस नज़्म में parwezshahdi शुरू शुरू में लिखे हैं कि हम नौजवां हैं, जाने बहारा मर्ग ख़िज़ां हैं, शादाबियों का गुलशन बादामा एक कारवां है, जाम व सुबह की कैफ़ व नमू रूह तपा है, हम आतिश गुल की रक्स करती चिंगारियाँ हैं, हम नौजवां हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हम नौजवां हैं, यानी कि हम लोग जो है वो नौजवान हैं, जाने बहारा यानी कि बहारों में जान हमारी ही वजह से आती है। हम जहाँ भी जाते हैं वहाँ का बंजर ख़त्म हो जाता है, पतझड़ का मौसम ख़त्म हो जाता है और वहाँ पर चारों तरफ गुलशन छा जाती है, हरियाली छा जाती है, ठीक है। और जो मतलब गुलशन में शा, शादाबी है वो हमारी ही वजह से आती है। और एक फूल में जिस तरह चिंगारी होती है ना, बिल्कुल उसी तरह हमारे अंदर भी एक चिंगारी है, मतलब हमारे देश के लिए कुछ करने की, कुछ बनने की हमारे अंदर एक चिंगारी है, ठीक है। मैं भी मतलब देश के लिए कुछ करना चाहता हूँ और मतलब मेरे अंदर कुछ बनने की चाहत है, ठीक है। वह हूँ दफातर या दर्सगाहे या कारखाने, जज्बात के या अफकार के हूँ वह आशियाने, सब्ज़े के मसनद काले धुएँ के शामियाने, सुनकर सदाए साज जवानी सब नगमा ख्वां हैं, हम नौजवां हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है चाहे वो दफ्तर क्यों ना हो, चाहे वो कोई फैक्ट्री क्यों ना हो, चाहे वो स्कूल कॉलेज क्यों ना हो, चाहे वो मतलब लिखने पढ़ने की बात क्यों ना हो, या फिर चाहे सोचने की बात क्यों ना हो, कोई बिल्डिंग क्यों ना हो, अपना घर क्यों ना हो, आसमान क्यों ना हो, ज़मीन क्यों ना हो, चारों तरफ जो है वो नौजवान ही देखने को मिलेंगे। भीगी हंसी फिर कैफ व नमू का हक मांगती है, तस्कीन ज़ौक़ जाम व सुबह का हक मांगती है, बज़्म जवानी में हाय हूँ का हक मांगती है, बारूद मल कर किसको डराती है ये झूरियाँ हैं, हम नौजवान हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है कि इस दुनिया में जितनी भी खूबसूरती है ना वो नौजवानों के वजह से है। तो ये जो दुनिया है वो नौजवानों से कुछ मांगती है। क्या मांगती है दुनिया जो है वो नौजवानों से मांगती है कि ए नौजवानों, इस दुनिया में जितनी भी परेशानियां हैं ना तुम उसको दूर करो। ये जो दुनिया है वो नौजवानों को मतलब बारूद मल कर डराती है कि इस दुनिया में जितनी भी मतलब परेशानियां हैं उसको दूर करो और इस दुनिया को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाओ। तुम जहाँ जिस जगह पर जाओ उस जगह को खूबसूरत बना डालो। इस दुनिया में जितने भी लोगों के बीच प्रॉब्लम है, परेशानी है, उसको दूर करो। शोले गज़ब के रहते हैं रक्सा कल्ब व जिगर में, सांसें हमारी सूरज की किरणें शौक शहर में, सुराख सुराख कर दे जुल्मत कदों की दीवार व दर में, सोच दर्रों से अपनी निगाहें आतिश फिशा है, हम नौजवान। देखिए यहाँ पर जो है नौजवान कह रहे हैं, नौजवान बोल रहे हैं कि हमारे अंदर जो है, हमारे जिगर के अंदर एक अजीब तरह का शोला है जो कि आग की तरह जल रहा है। और शुभ दिन के शौक़ में, यानी कि अच्छे दिन के शौक़ में, शुभ के शौक़ में जो है ना हमारी जो सांसें हैं वो सूरज की किरण की तरह गर्म हो गई हैं। जिस तरह सूरज का किरण होता है वो गर्म हो जाता है, बिल्कुल उसी तरह हमारी जो सांसें हैं वो शुभ दिन के शौक़ में गर्म हो गई हैं। हम वो हैं जो जुल्मत के दीवारों में भी सुराख कर सकते हैं। हमारे अंदर जो है एक तरह से आग लगी हुई है, ठीक है, कुछ बनने की, और ये जो आग है हमारी आँख पर जो है साफ साफ दिखाई देती है, हमारी जो आँखें हैं वो ज्वालामुखी बन चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पर इस बंद में जो है ना parwezshahdi नौजवानों के अंदर का आग दिखाया है कि मतलब नौजवानों के अंदर एक तरह से आग है कुछ करने की, कुछ बनने की। बाग निशात हुस्न व मोहब्बत लेकर रहेंगे, सुबह तबस्सुम शाम मुसर्रत लेकर आएंगे, जो छिन गई है वो अपनी जन्नत लेकर रहेंगे, बेकार बरहम बूढ़े जहन्नम के पासबान हैं, हम नौजवान हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है कि वो बाग जो हमसे छिन गई थी वो हम लेकर रहेंगे, वो हुस्न व मोहब्बत हम लेकर रहेंगे, सुबह भी लेकर रहेंगे और शाम भी लेकर रहेंगे, और जो जन्नत हमसे छिन गई थी वो भी हम लेकर रहेंगे, चाहे वो जन्नत का हिफाजत करने वाला है हमसे कितना भी नाराज़ क्यों ना हो, हम वो जन्नत वापस लेकर रहेंगे। जो चीज़ें जो है हमसे छिन गई थी हम वापस लेकर रहेंगे, ठीक है। हम नौजवान हैं, यानी कि हम लोग जो हैं वो नौजवान हैं। यहाँ पर जो है आप लोगों का ये कविता जो है यहीं पर कंप्लीट होता है। आई थिंक आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड, रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, ठीक है। तो जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से वीडियो को सबसे ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना है, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद आप लोगों को एक बेल आइकन यानी कि घंटी दिखाई देगी, उसको दबाना मत भूलिएगा। जब आप लोग उसको दबाएंगे ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, तो ऑल पर क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।